Hello students, मैं हूं उज्जवल chitransh और मैं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं जिसका नाम है chitransh commerce classes. तो चलिए शुरू करते हैं। सो, स्टूडेंट्स, मैं आपको अपने इस वीडियो में, जैसा कि आपको पता होगा कि सीबीएसई ने अपने सिलेबस को कम कर दिया है, तो अगर आप क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट अगर हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक मेंशन है, आप वहां पर जाके वीडियो देख लीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो मेरी है जो स्पेशली क्लास इलेवेंथ के लिए है, जिसमें हमारे सिलेबस में जो चेंजिंग हुआ है। तो अगर आप ट्वेल्थ के हैं तो डिस्क्रिप्शन में आप लिंक मेंशन है। अब यहाँ पर जो हमारा क्लास इलेवेंथ के लिए जो सिलेबस चेंज हुआ, तो बहुत सारे बच्चों ने मेरे पास मैसेज किया, इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कि बच्चों ने ये कहा कि सर सभी लोग ट्वेल्थ के लिए बता रहे हैं, मुझे इलेवेंथ के लिए भी जानना है। तो यहाँ पर मैं आपके लिए स्पेशली देखिए इलेवेंथ के लिए लेकर आया हूँ accountancy के लिए, और इसके बाद से फिर मैं आपको इकोनॉमिक्स और बिजनेस स्टडीज दोनों के लिए, मतलब ओवरऑल जो कॉमर्स में आपका है, जो भी चेंजिंग हुए हैं सिलेबस में, जो भी डिडक्शन हुए वो सब आपको मेरे इस एक वीडियो में मिल जाएगा। आपको बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो जैसा कि accountancy का सब्जेक्ट जो हमारा है, इसमें चैप्टर्स तो बहुत सारे हैं, जैसा कि अकाउंटिंग इक्वेशन है, journal, ledger, trial balance, bills of exchange, सभी चैप्टर्स हैं। चैप्टर्स में डिडक्शन नहीं हुआ है स्टूडेंट्स, मैं आपको क्लियर कर देता हूं। चैप्टर्स सारे पढ़ने आपको हैं, चैप्टर्स के अंदर आने वाले जो टॉपिक्स हैं उनके डिडक्शन हुए हैं। तो वो जो टॉपिक्स हैं मैं आपको बताता हूं, और वो वही टॉपिक्स हैं जो ज्यादातर मेनली आपको थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होते थे, जिससे ज्यादातर एग्जामिनेशन में पूछे भी जाते थे। तो जैसा कि देखिए मैंने बनाया हुआ है, जैसा कि आपके accountancy में दो पार्ट है, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए में आप पूरी अकाउंटिंग पढ़ते हैं और पार्ट बी में आप लोग इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स के बारे में पढ़ते हैं। अब यहां पर जो हम कंडीशन बताते हैं आपको, तो पार्ट ए में जो चैप्टर है हमारा एक B R S means bank reconciliation statement chapter आपके है, आप देखिएगा बैंक रिकॉन्सिलेशन स्टेटमेंट का जो चैप्टर है, उस चैप्टर में एक टॉपिक आता है bank reconciliation statement with adjusted cash book. ये बहुत इंपॉर्टेंट होता था, थोड़ा सा ज्यादातर एग्जामिनेशन में पूछ लिए जाते थे क्योंकि बच्चे गलती इसको ज्यादा करते थे। तो bank reconciliation statement with adjusted cash book, ये टॉपिक आपका सिलेबस से डिडक्ट कर दिया गया है, ठीक है। लेकिन आपको मैं अपने इस वीडियो में जो भी हमारा ये चैनल है ना, यहाँ पर आपको सारे टॉपिक्स में बताऊं, क्योंकि आपके फ्यूचर के लिए जरूरी है ये। जब आप आगे बढ़ेंगे, सी ए करेंगे और जो भी हायर डिग्री लेंगे, तो आपको नॉलेज की जरूरत है, जो हम अपने चैनल पर आपको सब बताएंगे। तो बैंक रिकॉन्स ये टॉपिक कट गया, और एक और चैप्टर है बिल्स ऑफ एक्सचेंज नाम से, ठीक है। बिल्स ऑफ एक्सचेंज चैप्टर में आपके दो टॉपिक डिडक्ट किए गए हैं। The first topic is retirement of bill and the second topic is renewal of bill. ये दोनों ही हमारे ज्यादातर एग्जामिनेशन में आते थे। जैसा कि मैंने कहा ना, जो एग्जामिनेशन में सबसे ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक थे वही टॉपिक को यहां पर डिडक्ट किया गया है कोरोना पेंडेमिक की वजह से।
तो अब यहाँ पर क्या है, रिटायरमेंट मतलब जो बिल होता था एक्सचेंज, तो जब बिल्स ऑफ एक्सचेंज अपने वीडियो में अपने यूट्यूब चैनल पर पढ़ाएंगे तो आपको सारा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। उसमें ये रिटायरमेंट का कॉन्सेप्ट खत्म हो गया है और रिन्यूअल मतलब उसको दोबारा री इशू करना होता था, उसका ये जो कॉन्सेप्ट है ये हमारा बिल्स ऑफ एक्सचेंज के टॉपिक से ये खत्म हो चुका है। दूसरा है पार्ट बी। पार्ट बी में इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स है। इनकम्प्लीट रिकॉर्ड मतलब क्या होता है, यहाँ पर इसे हम सिंगल एंट्री सिस्टम भी कहते हैं। जैसे डबल एंट्री सिस्टम का एक चैप्टर है ना, तो उसमें हम लोग सारे रूल्स बताते हैं, इसे सिंगल एंट्री सिस्टम भी कहा जाता है। तो इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स में कौन से टॉपिक कटे, देखिए difference between incomplete records and statement of affairs, ये टॉपिक डिडक्ट कर दिया गया है। Difference between incomplete records and statement of affairs. And the second topic which is deducted from this chapter, which is known as preparation of trading P L and balance sheet. मतलब जो इस चैप्टर में हमारे ट्रेडिंग अकाउंट बनाए जाते थे, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाए जाते थे और बैलेंस शीट बनाई जाते थे, उस टॉपिक को भी यहां से डिडक्ट कर दिया गया है। ठीक है, तो ये हमारे जो टॉपिक थे डिडक्शन का accountancy बुक से, ये हमारे सिर्फ इतने ही टॉपिक्स है। बाकी जो भी आपके चैप्टर्स हैं स्टूडेंट, फॉर एग्जांपल डेप्रिसिएशन है, जर्नल है, कैश बुक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है, इसीलिए इनमें बिल्कुल भी डिडक्शन नहीं किया गया, क्योंकि इसकी नॉलेज आपको होना पूरी बहुत जरूरी है। ये सब हमारे थोड़े बहुत काम चल सकते हैं, अभी हम लोग बाद में भी पढ़ सकते हैं इसे। ठीक है, तो ये हमारा डिडक्शन था accountancy के चैप्टर से, बुक से। अब इसके बाद से हम आपको इकोनॉमिक्स और बिजनेस में भी जो डिडक्शंस हुए हैं उनमें भी मैं आपको टॉपिक वाइज सारी चीज बताऊंगा स्लाइड के थ्रू।
सो students, ये जो हमारा टॉपिक है, यहाँ पर मैंने पहले बिजनेस का लिया है स्लाइड। सो बिजनेस में आपको जो दो पार्ट दिख रहे हैं, पार्ट ए में foundation of business and the part B में फाइनेंस एंड इसके जो ट्रेड्स होते हैं। सो पार्ट ए में जो हमारा टॉपिक है, तो यूनिट यहाँ पर unit two, three, four, five, six, इसमें कुछ टॉपिक्स के डिडक्शन हुए हैं। तो यूनिट टू में जो हमारा है फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, इसमें सिर्फ जो एक ही टॉपिक डिलीट हुआ है which is known as choice of form of business organisation. Means business के फॉर्म के जो चूज़ करने में हमें प्रॉब्लम्स होती थी या फिर जो भी उन्हें चॉइस करना पड़ता था हमें, उस टॉपिक को यहाँ से डिलीट कर दिया गया है। यूनिट थ्री में जब देखते हैं तो public private and global enterprises, तो public private and global enterprises chapter तो बहुत इंपॉर्टेंट है, बट इसमें से सिर्फ एक ही टॉपिक हटाया गया है which is global enterprises. इसके फीचर्स जो होते हैं वो हटा दिए गए हैं। And joint venture, public private partnership, जिसको हम थ्री पीस के नाम से भी जानते हैं, P P P, public private partnership, इसका कॉन्सेप्ट, तो ये पूरा कॉन्सेप्ट यहाँ से हटा दिया गया है। बट मैं आपको अपने चैनल पर इसके सारे बारे में चीज़ें बताऊंगा क्योंकि नॉलेज पर्पज़ के लिए आपको यहाँ पर जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। केस स्टडी में आपको ये सब सारे टॉपिक्स आते थे, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट करते थे, इसीलिए इन्हें यहाँ से हटा दिया गया है।
अब इसके बाद से जो हमारा यूनिट फोर है which is business services, इसमें भी हमारे टॉपिक जैसे कि पोस्टल सर्विसेज जो बिजनेस सर्विस प्रोवाइड करते हैं, तो पोस्टल सर्विस में किस टाइप की सर्विस होती हैं, जैसे कि मेल हो गए, फिर रजिस्टर्ड पोस्ट हो गए, फिर पार्सल हो गया, फिर स्पीड पोस्ट हो गए, कोरियर हो गए, इनकी जो मीनिंग के टॉपिक थे ये सब सारी चीज़ें हमारे बिजनेस स्टडीज़ से हटा दिए गए हैं। लेकिन जो सबसे ज़रूरी है आपके जानने के लिए which is unit five, इसमें इमर्जिंग मोड ऑफ बिजनेस है। तो जो टॉपिक डिलीट किया गया है which is business process outsourcing B P O. अब यहाँ पर एक और टॉपिक, आप जब ये चैप्टर पढ़ेंगे तो आपको बताया जाएगा कि एक और टॉपिक होता है which is known as K P O, means knowledge process outsourcing. तो बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग को हमारे सिलेबस में से यहाँ से हटा दिया गया है, बट नॉलेज प्रोसेस आउटसोर्सिंग ये पूरा टॉपिक आपको पढ़ना पड़ेगा, उसके कॉन्सेप्ट, उसके स्कोप, सब चीज़ें, लेकिन बी पी ओ के कॉन्सेप्ट को हटा दिया गया है। और लास्ट हमारा सिक्स्थ यूनिट है social responsibility of business and business ethics. अब बिजनेस एथिक्स में जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं उसमें बस जो हमारे बिजनेस एथिक्स के कॉन्सेप्ट और उसके जो एलिमेंट्स होते हैं उस टॉपिक को यहाँ से बस डिलीट कर दिया गया है। बट यहाँ पर नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से आपको सारी चीज़ें मैं बताऊंगा, इसके लिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अब इसके बाद से जो हमारा नेक्स्ट पार्ट आपको दिख रहा है part B which is known as finance and trade. Finance and trade में आपको बस थ्री यूनिट्स में जो कुछ डिडक्शंस किए गए हैं। यूनिट सेवन में है जो आपका source of business finance. Source of business finance means कि जो हमारा बिजनेस रन होता है उसमें जो फाइनेंस की ज़रूरत होती है उनके सोर्सेज कहाँ कहाँ से आते हैं और किस तरह से हम अपने फंड्स को इकट्ठा करते हैं, मतलब कैसे अपने फंड्स को कलेक्ट करते हैं। तो फंड्स का कलेक्शन जैसे कि यहाँ पर दिया है, तो जो डिडक्टेड टॉपिक है आपका वो है बोरोड फंड। अब यहाँ पर दो टाइप के हमारे फंड होते हैं which is share holders fund and one thing is which is borrowed fund. तो जो डिडक्शन हुआ है हमारा वो सिर्फ हमारा बोरोड फंड का हुआ है एंड वो भी inter corporation deposits means I C D का कॉन्सेप्ट जो है सिर्फ वो डिडक्ट किया गया है। लेकिन बाकी जो शेयर होल्डर्स फंड, जब आप बिजनेस के इस चैप्टर को पढ़ेंगे तो आपको सब चीज़ें मिलेंगी और मेरा टॉपिक जो मैं बता रहा हूँ आपको सब याद आ जाएगा। तो शेयर होल्डर्स के टॉपिक को पूरा रखा गया है, सिर्फ इस टॉपिक को डिडक्ट किया गया है, but knowledge point of view से मैं आपको सब बताऊंगा। अब इसके बाद से जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है which is internal trade. तो ट्रेड में हमारे दो टाइप के ट्रेड होते हैं, इंटरनल एंड एक्सटर्नल, आपको सब चीज़ें बताई जाएंगी। अब इसमें इंटरनल ट्रेड में जो टॉपिक डिलीट किए गए हैं which is types of retail trade, और यहाँ पर जो है ये वर्ड आपका जो दिख रहा है ये आई है, इटिनरेंट इससे वर्ड कहते हैं, itinerant and small scale fixed shop retails. मतलब इटिनरेंट मीन्स होता क्या है, एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे जब हम ट्रैवल करते हैं तो जो वर्ड यूज़ होता है वो इटिनरेंट वर्ड यूज़ होता है। तो ये टॉपिक को भी हमारे डिलीट कर दिया गया है। और जो यूनिट टेन हमारा है last which is international trade, ये हमारा सॉरी इंटरनल ट्रेड में हमारा एक और टॉपिक है जी एस टी का, गुड्स एंड सर्विस टैक्स का, ये कॉन्सेप्ट भी आपका डिलीट कर दिया गया है। बट इसके लिए आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जी एस टी से रिलेटेड यहाँ पर थ्योरी का टॉपिक डिडक्ट किया गया है, बट आपके लिए नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से आप जान लीजिए, आपके accountancy subject में जीएसटी का पूरा का पूरा एक चैप्टर है जिसमें आप थ्योरी भी पढ़ेंगे एंड न्यूमेरिकल भी पढ़ेंगे। इसीलिए इस टॉपिक को यहाँ से डिलीट कर दिया गया है ताकि आप दो बार एक ही चीज़ को ना पढ़ें। तो आपके accountancy में पूरा न्यूमेरिकल और थ्योरी दोनों है, यहाँ से बस उस टॉपिक को डिडक्ट कर दिया गया है। अब जो यूनिट टेन है इसमें आपको तो इंटरनेशनल ट्रेड की बात किया तो इंटरनेशनली हम इंपोर्ट, एक्सपोर्ट और एंट्रीपोर्ट ये सब सारे वर्ड आते हैं, तो यहाँ पर ये सब सारी चीज़ें होंगी। तो डिलीट क्या हुए हैं, तो एक्सपोर्ट ट्रेड यहाँ पर डिलीट हुआ है, इसके मीनिंग और इसके जो प्रोसीजर होते हैं। इंपोर्ट ट्रेड यहाँ पर डिलीट कर दिया है। तो इंटरनेशनल ट्रेड का टॉपिक आपको पता है क्यों डिलीट किया गया है, क्योंकि जो कोरोना पेंडेमिक चल रहा है तो इसमें अब इंटरनेशनल ट्रेडिंग अभी तो सारी रोकी गई, मतलब क्योंकि हम लोग सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से, इसीलिए आपके सिलेबस से भी अभी डिडक्ट कर दिया गया क्योंकि आगे आप सभी ये सब चीज़ें पढ़ने वाले हैं। तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट का पूरा टॉपिक डिलीट हो गया है। और इसके बाद से जो आपका नेक्स्ट है इसमें documents involved in international trade, तो इंटरनेशनल ट्रेड करने के लिए जितने भी डॉक्यूमेंट्स इन्वॉल्व होते हैं वो सारी चीज़ें डिलीट कर दी गई हैं। तो इसमें जो भी डॉक्यूमेंट्स आपके दिख रहे हैं वो सब सारी चीज़ें डिलीट कर दी गई हैं। और World Trade Organization means W T O की जो मीनिंग एंड ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, इस टॉपिक को पूरा हमारे डिलीट कर दिया गया है। अब इसके बाद से हम इकोनॉमिक्स टॉपिक देखते हैं। इकोनॉमिक्स टॉपिक को आपको बहुत इजी बना दिया गया है क्योंकि इकोनॉमिक्स में जैसा कि आपको पता होगा कि आपको दो बुक्स पढ़नी है। The first is statistics for economics part A and part B which is known as introductory of micro economics या फिर इंट्रोडक्टरी माइक्रो इकोनॉमिक्स। तो जो हमारा सबसे पहले पार्ट ए में यूनिट है, तो यूनिट थ्री सिर्फ एक ही यूनिट डिलीट हो रहा है, लेकिन इसमें बहुत सारी चीज़ें डिलीट कर दी गई हैं। तो यूनिट थ्री में देखिए जैसे स्टैटिस्टिकल टूल्स एंड इसके जो इंटरप्रिटेशन है वो सारी चीज़ें डिलीट हुई हैं। तो क्या क्या डिलीट हुए हैं, तो जो फर्स्ट है मेजर्स ऑफ डिस्पर्शन, ये न्यूमेरिकल का चैप्टर है जिसमें range, quartile deviation, mean deviation, coefficient range निकालना, कोफिशिएंट ऑफ क्वार्टाइल डेविएशन निकालना, ये सब सारी चीज़ें आपकी डिलीट कर दी गई हैं। एक और न्यूमेरिकल का चैप्टर है कोरिलेशन, इसमें आपका स्पीयरमैन्स जो रैंक कोरिलेशन मेथड है उसको डिलीट कर दिया गया। मेथड और भी इसमें से आ रहे हैं लेकिन स्पीयरमैन्स का रैंक कोरिलेशन यहाँ से डिलीट कर दिया गया है। और यहाँ से एक और न्यूमेरिकल का चैप्टर है which is known as index number, ये भी हमारा न्यूमेरिकल का चैप्टर है। इसमें जो टॉपिक डिलीट हुआ which is index of industrial production. लेकिन अभी इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है इंडेक्स नंबर में, जिसमें हम फिशर, पाश्चे और लेस्पियर मेथड से हम अपने इंडेक्स नंबर को सॉल्व करते हैं, वो सभी इसमें रहेंगे। सिर्फ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन मेथड को यहाँ से हटा दिया गया है, बाकी स्टैटिस्टिक्स में सारी चीज़ें एज it is हैं। तो मेन जो आपका न्यूमेरिकल का कुछ पोर्शन है यहाँ से आपका डिडक्ट कर दिया गया है स्टैटिस्टिक्स से।
अब इसके बाद से जो पार्ट बी है आपका इंट्रोडक्टरी ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स, यहाँ से भी आप देख सकते हैं unit four, six and seven में जो हमारा डिलीट किए गए हैं। सो यूनिट फोर में इंट्रोडक्शन का जो टॉपिक है तो which is known as concept of production possibility frontier, तो ये टॉपिक यहाँ से हमारा डिलीट कर दिया गया है। यूनिट फोर में आपको ये टॉपिक मिलेगा, आपको बताया जाएगा। यूनिट सिक्स में जो आपका है प्रोड्यूसर बिहेवियर एंड सप्लाई, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक होता था लेकिन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता था सॉल्व करने के पॉइंट ऑफ व्यू में, कि इसको समझने में आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम होता था पहले, लेकिन अब इसे डिलीट कर दिया गया है। प्रोड्यूसर्स इक्विलिब्रियम पॉइंट एक होता है जिसमें आप इसकी मीनिंग, इसके कुछ कंडीशंस, ये सब सारी चीज़ें, मार्जिनल रेवेन्यू, मार्जिनल कॉस्ट के बारे में सारी चीज़ें पढ़ते हैं। बट मार्जिनल का कॉस्ट आप हमेशा पढ़ते रहेंगे, सिर्फ यहाँ से मार्जिनल कॉस्ट का कॉन्सेप्ट हटा है, बाकी अदर चीज़ें आपको हर चैप्टर में मिलेंगी। यूनिट सेवन में जो आपका डिडक्ट हुआ है वो है forms of market and price determination under perfect competition with simple applications. तो ये मार्केट है, फॉर्म्स ऑफ मार्केट। मार्केट बहुत सारे टाइप्स के होते हैं, तो जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं आप टॉपिक डिलीटेड में लिखा हुआ है अदर मार्केट फॉर्म्स में monopoly, monopolistic competition, their meanings and features. तो मोनोपोली एंड मोनोपोलिस्टिक का जो टॉपिक है ये यहाँ से बस ख़त्म कर दिया गया है, लेकिन बाकी जो हमारे टॉपिक्स हैं जैसे ओलिगोपोली और अदर हैं तो वो सारे एज it is अभी भी रहेंगे, लेकिन बस इन दोनों को अभी यहाँ से डिलीट कर दिया गया है। बट आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, जब हम एक्सप्लेनेशन करेंगे तो मैं एक ही चार्ट में आपको सारे मार्केट के जो डिफरेंसेस हैं वो मैं एक चार्ट के थ्रू आपको यहाँ पर सब एक्सप्लेन करूँगा अपने चैनल पर। तो आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ज़रूर से, जिससे कि मैं जैसे भी रेगुलर कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक वो वीडियो तुरंत मिल जाए। सो स्टूडेंट्स, इसके साथ ही हमारा अब यहाँ पर इकोनॉमिक्स का भी टॉपिक कंप्लीट हो जाता है। यहाँ पर सारा जो सिलेबस हमारा यहाँ डिलीट किए गए थे वो मैंने आपको बता दिए हैं। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन होता है अब इससे रिलेटेड तो आप हमको कमेंट कर सकते हैं या फिर आप हमें व्हाट्सएप पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर आपको अभी आगे मिल जाएगा। तो अब आपको कोई भी प्रॉब्लम होगा तो आप कांटेक्ट करिएगा। आप आपकी बड़ा ही लॉकडाउन में लॉस नहीं होगी। जो भी हमारा चल रहा है इस समय, स्कूल बंद चल रहे हैं, तो बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं। आपके सारे टॉपिक्स को यहाँ पे कवर किए जाएंगे। ऑनलाइन क्लासेस भी हमारी स्टार्ट हो गई हैं, आपको ज्वाइन करना होगा, आप कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा। ओके स्टूडेंट्स, यहाँ पे हमारा सारा टॉपिक कंप्लीट होता है।
सो स्टूडेंट्स, इसी के साथ हमारा ये जो सिलेबस चेंजिंग था सीबीएसई का, जो रिवाइज्ड हमारा था, ये सारा टॉपिक कंप्लीट होता है हमारे क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के लिए, दोनों के लिए है। अगर आप क्लास इलेवेंथ का वीडियो देख रहे हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में ट्वेल्थ के लिए मिल जाएगा, अगर आप ट्वेल्थ देख रहे हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में इलेवेंथ के लिए मिल जाएगा, जिसमें मैंने आपको accountancy, इकोनॉमिक्स और बिजनेस स्टडीज सभी के लिए मैंने आपको ओवरऑल पूरा एक वीडियो में मैंने आपको सब चीजें बता दिया है। अब अगर आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम होता है तो जैसा कि मैंने बताया कि हमारी ऑनलाइन क्लासेस भी चल रही हैं, आप हमारी ऑनलाइन क्लासेस भी ले सकते हैं, या फिर आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, जिससे कि मैं जैसे ही रेगुलर अपडेट करूं कोई भी न्यूमेरिकल्स के क्वेश्चंस की तो आप तक वो नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो स्टूडेंट्स, अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप हमें कॉन्टेक्ट करिए। लॉकडाउन में आपकी पढ़ाई बिल्कुल भी लॉस नहीं होनी चाहिए। Okay students, all the best, thank you.